Hello guys, welcome to Alphabettechnology. My name is Saurabh Kumar. So today I, I am going to sell, solve the next problem of Python series in HackerRank. तो प्रॉब्लम का नाम है if else, Python if else. इसका डिफ़िकल्टी लेवल इजी है। तो देखते हैं कि क्या करना है इस प्रॉब्लम में। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं कि टास्क दिया हुआ है और इसमें चार तरह का कंडीशन लगा हुआ है। तो सबसे पहला कंडीशन है if n is odd print weird, मतलब अगर एन नंबर जो हम लेंगे वो नंबर अगर ऑड हो तो वो प्रिंट करना चाहिए वियर्ड। फिर सेकंड स्टेटमेंट कर रहा है कि इफ एन इज इवन, अगर नंबर इवन हो और उसका रेंज टू टू फाइव के बीच में हो और दो और पाँच के बीच में नंबर हो और इवन हो तो प्रिंट करना चाहिए नॉट वियर्ड। यह हो गया सेकंड स्टेटमेंट। थर्ड स्टेटमेंट कर रहा है कि इफ एन इज इवन, अगर एन इवन हो, सम संख्या हो और वो सिक्स टू ट्वेंटी के बीच में हो, जैसे एट टेन ट्वेल्व इस टाइप का नंबर हो और वो ट्वेंटी के बीच हो तो वियर्ड प्रिंट करना होगा। इफ एन इज इवन, अगर एन इवन है और ट्वेंटी से ग्रेटर है, जैसे ट्वेंटी टू ट्वेंटी फोर, तो यहाँ पे नोट वियर्ड प्रिंट करना होगा। जैसा कि आप नीचे देख सकते हैं सैंपल इनपुट, इनपुट में थ्री लिया हुआ, थ्री क्या है, एक ऑड नंबर है, तो ऑड नंबर के लिए क्या प्रिंट किया, वियर्ड। और नीचे एक सेकंड सैंपल इनपुट जैसे ट्वेंटी फोर लिया, ट्वेंटी फोर क्या है दोस्तों, इवन नंबर है, लेकिन ये क्या है कि ट्वेंटी से ग्रेटर है, तो ट्वेंटी से ग्रेटर है इसलिए नॉट वियर्ड प्रिंट किया। तो चलिए चलते हैं कोड के साथ, और यहाँ हमें लिखना होगा if, if n percent two is not equal to zero, अगर एन सम संख्या नहीं हो तो हमें प्रिंट करना होगा प्रिंट वियर्ड। अगर ऑड नंबर हो तो वियर्ड प्रिंट होगा। इसके बाद दोस्तों हमें सेकंड स्टेटमेंट चेक करना होगा कि इफ एन इज इवन, अगर एन इवन नंबर हो और ट्वेंटी टू टू फाइव के बीच में हो, दो और पाँच के बीच में हो और इवन नंबर हो, तो हमें प्रिंट करना होगा नोट वियर्ड। तो इसके लिए हमें सबसे पहले लिखना होगा elif, elif Elif n is greater than 2 and n is smallest than equals to 5, मतलब 2 और 5 के बीच में अगर हो तो प्रिंट करना होगा not weird, not, not weird, not weird. यहाँ हमें डबल कोटेशन के अंदर लिखना होगा। चलिए दो स्टेटमेंट तो हमने अब देख लिया, और तीसरा स्टेटमेंट कर रहा है कि इफ एन इज इवन, अगर एन सम संख्या हो और रेंज सिक्स टू ट्वेंटी के बीच में हो, एन सम संख्या हो और सिक्स टू ट्वेंटी के बीच में हो तो हमें वियर्ड प्रिंट करना होगा। तो फिर लिखते हैं elif n is greater than equals to six and n is smallest than equals to twenty. अगर ऐसा हो कि नंबर सिक्स और ट्वेंटी के बीच हो तो हमें प्रिंट करना होगा और वो सम, सम संख्या होना चाहिए, तो हमें प्रिंट करना होगा print weird, W E I R D. उसके बाद फोर्थ स्टेटमेंट करा है कि if n is even and greater than twenty, अगर नंबर इवन हो और ट्वेंटी से बड़ा हो, ग्रेटर हो, तो नोट वियर्ड प्रिंट करना चाहिए। तो इसके लिए लिखेंगे इल्स, ये इल्स पार्ट में जाएगा, else print not, not weird. तो हमारा कोड हुआ कंप्लीट और देखते हैं इसे रन करके। तो जैसा आप देख सकते हैं कि कॉन्ग्रेचुलेसन, हमारा जो टेस्ट केस है जीरो और टेस्ट केस वन दोनों कंप्लीटली पास हुआ। तो देख सकते हैं दोस्तों कि कोड बिल्कुल इजी कोड है, आप इसे आसानी से एग्जीक्यूट कर सकते हैं, बस ध्यान से देखना और लिखना ध्यान से। हम्म, बाकी का इ-, उम, इसी प्लेलिस्ट में hackerrank का जो भी python का प्रो-, उम, प्रॉब्लम है सब आपको इसी प्लेलिस्ट में मिलेगा। कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर ले अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो, और वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, ताकि आप तक मेरा जो भी वीडियो डाले वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। सो थैंक यू दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। और इसे सबमिट करके देखते हैं। बिल्कुल you have earn ten points, ten में टेन पॉइंट्स मिला इस प्रोग्राम में, और ये बिल्कुल आसानी पूर्वक जितने भी टेस्ट केस थे वो सारे के सारे सिक्स में six total test case pass हुए। So thank you.